दोस्तों नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। और अब बहुप्रतीक्षित ग्रुप सी और डी की जो भर्ती निकली है इलाहाबाद हाई कोर्ट की, वो विज्ञापन आ चुका है। चार तारीख से ऑनलाइन किया जाएगा और उसकी रिक्तियों के बारे में और सिलेबस के बारे में और जो भी महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं उनके बारे में आपको सारी सूचनाएँ अवगत कराऊँगा। मेरे चैनल पर लास्ट तक बने रहिएगा और देखते रहिएगा। और अधिक जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए, विज्ञापन आपके सामने है, ये सीमित विज्ञापन है। उच्च न्यायालय इलाहाबाद रिक्तियों की सूचना, Uttar Pradesh civil court staff केंद्र की भर्ती दो हज़ार चौबीस पच्चीस। संक्षिप्त विज्ञान है, विज्ञापन है। उसमें फर्स्ट रैंक पर है जिला न्यायालय आशुलिपिक 2024, आशुलिपिक ग्रेड है। इसमें स्नातक या नाइलेट डोइक सोसाइटी द्वारा ट्रिपल सी सर्टिफिकेट चाहिए और 20 या 30 शब्द प्रति मिनट का हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग चाहिए। इसमें कुल पद हैं पाँच सौ तिरासी, आयु अट्ठारह से चालीस है, ग्रेड पे है बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ। ये प्रथम पद है। चुप रहा। जिला न्यायालय लिपिक का जो पद है कनिष्ठ सहायक और देव प्रशिक्षु का, इसमें भी इंटरमीडिएट चाहिए, डोइक सोसाइटी द्वारा ट्रिपल सी सर्टिफिकेट चाहिए, टाइपिंग चाहिए। एक हज़ार चौवन पोस्ट है, ग्रेड पे उतना ही है, अठारह से चालीस वर्ष उम्र है। और ड्राइवर का जो पद है वो भी तीन साल के से पुराना का लाइसेंस चाहिए और high school intermediate pass, grade pay उतना ही है। और समूह ग और घ का, ग का मतलब ड्राइवर है और समूह घ में की श्रेणी में ट्यूबवेल ऑपरेटर, प्रोसेस सर्वर और अर्दली चपरासी और चौकीदार का पद है, जिसमें कुल सोलह सौ उनतालीस पद हैं। और इसके लिए ट्यूबवेल ऑपरेटर के लिए हाई स्कूल पास और आईटीआई चाहिए, प्रोसेस सर्वर्स के लिए हाई स्कूल पास चाहिए, अर्दली चपरासी के लिए जूनियर हाई स्कूल और चौकीदार वाटरमैन के लिए जूनियर हाई स्कूल, स्वीपर कम फरास के लिए कक्षा छः और वेतनमान बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ तक है। इसमें सिर्फ पाँचवें पद के लिए स्वीपर कम फर्रास के लिए छः हज़ार फिक्स्ड वेतन है। जो पदों की संख्या है वो घट और बढ़ सकती है और इसका कोई ये नहीं है। शुरू होगा चार दस दो हज़ार चौबीस से और चौबीस दस दो हज़ार चौबीस तक चलेगा।
और आते हैं शुल्क के बारे में। तो शुल्क के बारे में सामान्य और पिछड़ा वर्ग के लिए शुल्क देना पड़ेगा। अब आते हैं फीस के बारे में। स्टेनोग्राफर के लिए जनरल और ओबीसी का 950 है। ईडब्ल्यूएस यानी सामान्य वर्ग में जो कमज़ोर है उसके लिए 850 और एसटी एससी के लिए 750 है। जूनियर असिस्टेंट के लिए जनरल ओबीसी 850 है, ईडब्ल्यूएस 750 और एससी एसटी 650। ग्रुप डी के लिए जनरल ओबीसी 800, ईडब्ल्यूएस 700 और एससी एसटी 600। आप ऑनलाइन या फिर डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग किसी माध्यम से ये आप फीस पे कर सकते हैं। अट्ठारह से चालीस वर्ष उम्र है, एज रिलैक्सेशन जो हाई कोर्ट का रूल है उसके अनुसार मिलेगा। कुल पद तैंतीस सौ छः पोस्ट हैं, बहुत ही बड़ी वैकेंसी है। परीक्षा के लिए साफ साफ लिखा गया है, उच्च न्यायालय इलाहाबाद द्वारा सम्मिलित ऑफलाइन लिखित परीक्षा ओआरएम सीट पर पद क्रमांक संख्या के अनुसार अलग अलग तिथियों में उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में आयोजित की जाएगी। उसके उपरांत पदों के अनुसार हिंदी, अंग्रेजी, कंप्यूटर टाइप टेस्ट, आशुलिपि टेस्ट और ड्राइविंग टेस्ट किया जाएगा। परीक्षा तिथि और समय स्थान तो अभ्यर्थी को ई एडमिट कार्ड के माध्यम से दी जाएगी। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों आते हैं कि सिलेबस के बारे में, सिलेबस क्या रहेगा, क्या पूछा जाएगा, वो सारा चीज़ हम बता रहे हैं। ये है स्टेनोग्राफर के लिए। स्टेनोग्राफर के लिए हिंदी, इंग्लिश, जनरल स्टडी और मैथमेटिक्स सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सौ मार्क के रहेंगे, नब्बे मिनट का समय रहेगा। सबसे बेहतरीन बात है कि इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी नहीं रहेगी। और हिंदी और अंग्रेजी टाइप देखिए पच्चीस शब्द पर मिनट और इंग्लिश तीस वर्ड पर मिनट की टाइप राइटिंग कंप्यूटर पर ये परीक्षा करवाई जाएगी। ये टाइप की परीक्षा अलग से होगी। ग्रुप सी के लिए भी लगभग लगभग सिलेबस वही है, हिंदी, इंग्लिश, जनरल स्टडी और मैथमेटिक्स, इसमें भी टाइप वही मांगा जाएगा। ड्राइवर पोस्ट के लिए हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य ज्ञान और गणित का टेस्ट होता होगा, सौ ही क्वेश्चन रहेंगे, नब्बे मिनट का समय मिलेगा, लेकिन उसके बाद ड्राइवरिंग का टेस्ट लिया जाएगा। ग्रुप डी के पोस्ट में आते हैं तो इसमें दो टेस्ट देने होंगे। पहली होगी ऑब्जेक्टिव टाइप परीक्षा, सौ क्वेश्चन की, इंग्लिश, हिंदी, सामान्य ज्ञान और गणित। उसके बाद सेकेंड स्टेज जो क्वालिफाई करेंगे जो निर्धारित किया जाएगा वो लिखित परीक्षा में रिटन टेस्ट सेकेंड में हिंदी, अंग्रेजी और सामान्य ज्ञान और गणित का भी क्वेश्चन पूछा पड़ेगा। यानी ग्रुप डी में के पोस्ट के लिए आपको दो परीक्षाएँ देनी पड़ेंगी। इसमें कोई स्किल टेस्ट नहीं होगा, ना कोई इंटरव्यू होगा। इस भर्ती से संबंधित सारी जानकारी आपको इलाहाबाद हाईकोर्ट की वेबसाइट पर मिल जाएगी, जिसके लिए आपको सरकारी रिजल्ट देखना पड़ेगा। सरकारी रिजल्ट पर जाएंगे, सबसे नीचे पर लिखा गया है इलाहाबाद हाई कोर्ट की ऑफिशियल साइट। कोई भी क्वेरी हो तो वहाँ से हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जाके कर सकते हैं। बाकी आपका ईमेल आईडी वैध होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए वैध, और सारे सर्टिफिकेट लगेंगे। और आप जा कर के किसी भी ऑनलाइन के शॉप से आप फॉर्म भरवा सकते हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, इसका मौका न छोड़िए और तैयारी तुरंत प्रारंभ कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। कैसी लगी मेरी वीडियो, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।